हेलो फ्रेंट अन्ना की रसोई में आप सबका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं देखो पालक पनीर और ये कितना यमी और कितना बढ़िया बना है तो आज हम इस तरीके से पालक पनीर बनाएंगे तो मेरी वीडियो को बिना स्किप करें पूरी देखना तो चलिए फ्रे में स्थाफ़ी फॉष करेंगे तो participar रही है पानीर जो में इसके अडरल कि और बलूने Hioda कि इसको कि अन्दर चिपको के इसके अदर ऑनीर फॉत आप जो ये स्थेक्लिक, और सर्दों सुआ है, कियाır अंदर जो पाटने के बार जो चिपक जाति है लुटिव निकलने पाती सावस दोने पे बेस्ट पटल से निकल जाती है अब है अधि मेह यह बार इसको थाउंच में गुष्छ कीया है यह पाणी में दोंगे और अगर हम इसे साभुद होते हैं तो इसके इंदर जो हम जो ग्रीन ग्रीन पार्ट निकलता है पानी के देखो यह पानी इर्दन ऐसे इसके इसके का दिकला है देखो दूसरी वार्ज अनुनित होया है तो जो हम ग्रीन ग्रीन सा पार्ट निकलता उसके इंदर हमारी विटामिन बिटामिन B और C निकल जाती है पानी के दोरा हम दोलेते हैं हरी सब्जी को पाट करके तो इसलिए अगर इतना हो सके इतना आप सब्जी को हरी को कोई भी वह साब जिसे साबुती अगर बोश करते हैं तो बहुत अच्छा है यह मैंने दो प्याज लिए और इनको धोके गुश करके अच्छे से छिल करके रख लिए एए एक थोड़ा छोटा है एक थोड़ा बड़ा है तो यह बड़ा वाला प्याज हम पहले काम मिलेंगे आपको मैं जैसे जैसे बता देती जारी हूं वीडियो मेरी पूरी देखना फ बना रही हूं बसे बसे आपको में बताती जाओंगी मेरी वीडियो पूरी देखिए प्रब्स में पालक को इतने काट ती तो आज हम पालक को उबालेंगे नहीं और आपको बताते हैं हम इस तरीके से पालक को प्रांस हमें बड़ी वाली प्याज है इसको खोड़ी मोटी मोटी सी कटिंग कर लेते हैं तो कि हमें इसे ग्राइड कर लिए हैं तो हम इस बड़ी वाली प्याज को हमें दोए प्याज लिए हैं इसको हम कट कर रहे हैं यह बहु ऐसे ही साथ कर रही हूँ जारबारिक करने कि इसको जड़ाद नी है क्योंकि हमें मिक्सिकनल ग्राइन करनी है इसलिए हम इसको इसी तरीके से कटिंग कर रहे हैं कुल आज़ कि एक बार पालप पानीर बना के देखिये आप को ऐसा लगेगा कि इतनी टेच्टी पनेगी सबजी आपकी कि आपकी ये पालक पनीर सर्दियों के अंदर फैबरेट बन जाएगी और ये स्वाध आपकी जबान पर एकदम चिपक जाएगा तो फ्रेंस देखिए ये हमारा गी पीगल गया है और अब हम इसके अंदर डाल रह है ये कालीबिर्च, आटस सो दस काली मिर्चा ये हमने इसमे डाल दी है और ये फ्रेंस मैंने दाल्चीनी का टुकड़ा दिया है ये भी मैं इसमें डाल रही हूं ये बैड़ी इसमें डाल ऑल गया अब इसी के एछाफ में सबतर तहले ये आद्रश के पीसे डाल strainव 5 पीस हर दिएवे यह इत्रस का प्लेवर इसके अंदर बहुत अच्छा आता है अब रख जओ मुदां इत्रस बहुत अच्छी Works कर इतना अच्छा प्यापाने कि आомद निगें में इस एं पत्फिक शड़ेश प्याज भी राब दोगे हैं किसी तरीके से हम इनको फोरा सा हलका हलका सा इनको दूलने दोगे यह हमारे प्याज लसन अब रख सारे हो गए है थोड़े गुन गए है अब हम इसमें यह पालक कर रहे हैं आज हम पालक को उबाने के नहीं इसी प्रकार हम पालक को दलाएंगे यह इसके अंदर अच्छे से दल जाएगा आप देखते चाहिए मेरी वीडियो देखना पनीर हमारा आज कितना अच्छा और तेश्टी बनेगा कि आपको पीज सब्सक्री बन करेगा कि हम पालक पनीर ठाएंगे इसके हम ऐसे ही बना लेगे और यह थोड़ी देर में ज्यादा ताइम नहीं लगेगा कुछ ही मिंटों के अंदर यह अच्छे से गल जाएगा क्योंकि पालक के अंदर नमक होता है और यह नमकीन नकीन होता है तो यह तो जबदी घल जाता है कि अबिसे के अधर 5 दे दिझे कर लेते हैं यह हमने दूसरा वाला प्याज लिया है इसे थोड़ा सा बारिक-बारिक कर लेते हैं आप इसे चॉप भी कर सकते हो बारिक-बारिक कर लेना जिस तरीके से थोड़ा मोटा सा हो जाए इतना बारिक नहीं हो और इतना मोटा भी नहीं हो इस तरीके से कपिंग कर लेना यह मैंने चार टमाटर लिये हैं इनको मैं ग्राइड करने के लिए मिक्सी के जार में कट करके डाल रही हूं इनको ग्राइड कर लेते हैं अगल पर दिया घ्रणिए कर लिए हैं आप तुमाटर की माटर कंजाना कर सकते हो या एक और बढ़ा सकते हो अधूँ कम भी करसकते वह आप जैसे जितने आप पसंद करते हो इतना इसकते हैं मेरे तु चारी लिए है के परेंस देखे यू फ्रेंंस तालग में अपने आपी पाणी भी हो गया हग और ये गंदिध गया है देखो गण्डी और फटाफट से कल गया है हमारा पाला, देख सकते हो अच्छे से इसकी डंडिया भी मैंने काट दी थी जेखो ये भी अच्छे से हो गया, आप देख सकते हो कि ये बहुत है, इस दों गल गया है, अब इसको हम धंडा करने के लिए प्लेट में रिखाल देंगे और आगे की तयारी करते हैं, जो धंडा हो लेगा इतना प्लेट में गरंगरं ग्राइब नहीं कर सकते हैं, इसको मिक्सी के अंब धंडा करके ही इसको ग्राइब करेंगे, अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ ओल, आप ओल की कॉंटिटी देख सकते हो, अपने हिसाब से कम ज अद्रक के दो पीसेज छोटे-छोटे से ओर लिये हैं, ये मैं अमाम दुस्ते में इनको थोड़ा सा अच्छे से कूट करके, और अमाम दुस्ते में अच्छे से कूट लिया है, और ये मैं इसके अंदर सबसे पहले डालूँगी तेल के अंदर, इससे बहुती अच्छा औ और सुवंदित टेश्ट आता है इतनी खुस्बू आती है इसके अंदर कि ये बाज में डालने से बहुत अच्छी लगती है पलक मनीर और ये बारी कटिंगी प्याज मिस्के अंदर एक प्याज हमें पहले काम में दीजिया और एक प्याज हमें आपके आपके ये कटले भीली प्री कठ़़ी की किसी गूंदे पानी की चरिये गए इसके अंदर इस वजे से खुड़ा का पेल ऐसे ज़्यादा स्पीटेशी लगाने रख्या और इसको हम अच्छे से चलाते हुए खलका ब्राउन कलर में ये आज को गुनेंगे इस पालक फनीन एक बार जरू प्राई करना ते अदर्षया चालू अंदर के दिशंघ आ क्थि में ख्रूब आ रहा है और पालल समीर जरू जनाने की प्राई करना तो तब ये एक इस ट्रिक से बनाने की एक बार जरूर कोसिस करना कि आपको केसा टेश्ट लगता है पालक पनीर का तो कमेंट में जरूर बताना देखें प्रेंस हमारा प्याज हलका हलका रड़ ब्राउन गोल्डर ब्राउन कलर आ रहा है और जो अब्रक के पीसे थे वह अच्छे से सफारी कलर के हो रहे हैं इसको हम चलाते जाएंगे तो यह एकवल तरीके से हमारा प्याज दूलेगा अगर हम इसे छोड़ देंगे तो कहीं से लाल हो जाएगा और कहीं से अच्छा रह जाएगा तो इस वज़े से हमें इसको चलाते ही हलका सा ऐसे इसको अच्छी तरीके से बूलना है कि उसका टेश्ट कुछ अलगी अच्छा आता है अब हम इसके अंगर हल्दी पाउडर डाल देंगे यह मैंने वर्म स्कूल अब हल्दी पाउडर ली है और वन स्कूली में मिर्च लेएगा लाल मिर्च पाउडर है यह और यह बन स्कूली में इसके अंदर जीरा दे रहा है वो सोरी फ्रेट्स धनिया पाउडर बे रही हूँ यह देखो हमें सब चीज अच्छे से निक्स कर दी है और हमारा मसाला अच्छे से घूंड़ेया है और फ्रेट्स यह मैं वन स्पून ली गरम मसाले के डाल रही हूँ इसे के साथ मैं डाल रही हूँ यह जो हमने चा तमाटर की जो दूख से के अंदर ग्राइंड करके प्यूरी बनाइधी यह इसमें ब्राइद लिए यह देखो हमने टमाटर इसके अंदर प्यूरी बने वे डाल दिये है ऐब इसे के साथ हम इसमें नमक एड़ करेंगे नमक हमने कहीं भी कोई भी मिसाले में नहीं डाला है neglected और नमक हम यहीं पर डाल रहे हैं तो यह नमक हम स्वाथ के अनुसार आपने हिसाब से आप डाल सकते हो यह मैंने छोटी स्पून थी तो मैंने दो स्पून डाली है यह आप देख लेना अब हम इसको थोड़ा सा पकने देंगे और इसको पकने के लिए हम छोड़ देंगे और तब तक हमारा जो पालक प्याज लसन जो खमने आपको बताया था उसे हम ग्राइड करके लाते है ये इस सारा घंडा हो गया देखो चून लायक हो गया है में हास सही छून करके इसको इसमें डाल रही हूं और अब हम इसको ग्राइन परके ले के आते हैं यह मैंने देखो पालत आपके सामने उबाला नहीं है और मैंने इक बस खाली घी के अंदर आपको बताया है उसी तरीके से जैसे मैंने प्याज लसुन वो थोड़े थोड़े हलके ब्राउन करके और गलाए थे वैसे ही मेरा पा आपके बस देखो अच्छे से पप गया है आप देख सकते होँ मसाला पक चुका है अब हम इसके अंजर जो हमने यह को trop पीसा घ्राद यह वां इसमें डाल रहे हैं निल्ट काई Verg kep वालक आजू आ यह शाकारी दृतिक्षय Cap बप्वालादे तल यहमने पानी डाल करके हम इसको अच्छे से खब्लाल करके डाल देंगे यह हमने पानी की इसमें डाल दिया है जो मिक्सी का हुआरा अंदर का जो इसमें बचा हुआ था सारा पार्ट इसके अंदर आ गया है अब हम इसको मिक्स करेंगे देखिए बिना उबाले ही अच्छे से पालक डल गया था और कितना बढ़िया तरीके से ग्रैंड भी हो गया है आप देख सकते हो अब हम इसको कुछ मिनट के लिए दो से तीन मिनट के लिए और उबलें देंगे यह मैंने तीन सो गराम पनीर लिया है अब मैं इसको कट करके और हमारे पालक की ग्रेवी के अंदर डाल दूँगी आप पनीर के पीसे अपने अकोड़ी काट सकते हो छोटे बड़े मैंने सारा पनीर यह कट कर लिया है और मैं इसके अंदर एड़ कर देती हूँ अब हम इसके अंदर एक बाला लेकर के डब देते हैं और एक बाला लेने तक के लिए पिर तीन से चार मुनिट के लिए इसको और कुक करेंगे मैंने गैस की अकि अपर यह मै ने दिया लिया और दिया यह पहले थिर तो मेंसे चीव Susi Bто coule ले लिया है काम में तो इस दिये को गरम होने के लिए रख देते हैं कि यह दिया हमारा सवाग हो गया है और अब हम इसई फ्लेम को कर दे ते हैं बंद भिज़ bono और इसके अंदर बार देते हैं बेश के घी यह थोड़ा सा जादा हो गया था दिये से बाहर निकालता है इसलिए मैंने निकाल लिया है दिये और अब हम इसके अंदर जीरा डाल देते हैं यह हमने जीरा डाल दिया है तो इसका टेस्ट बहुत ही मज़ेदार आएगा प्रेंस एक बार इस ट्रिक को जरूर अपनाना पालक पनीर के अंदर अब हम यह दिया इस पालक पनीर के अंदर और ढग देंगे इस दिये को हम निकाल लेंगे यह दिया हम इसको निकाल लेंगे और इसमारा पालक पनीर के बढ़ियो हुगया है आप देखपते हो कितना मज़ेदार कितना बढ़िया पालक पनीर बनाए इसका टेस्ट तो आप कहोगे कि पहुती लाजबाब है अगर ये मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज सब्सक्राइब करना लाइक करना बेल आइकन को प्रेस करना थेंक्यो फ्रेंड्स